नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारी चैनल Lpatel vlogs में। और आज के दिन हम हैं फ्री पूरे पूरे, अगर देखा जाए तो लगभग 40 दिन में आज के दिन हमें सुबह के टाइम में टाइम मिल रहा है। तो अभी आपके सामने हम ये वीडियो शूट कर रहे हैं। और टाइम मिलने का कारण ये है कि कल जो हमारे यहाँ हवा चली, हवा ने इतना नुकसान किया कि ये थोड़ा सा हमारी मिट्टी भी गीली हो गई, पानी भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा हो गया, तो दवाई हम नहीं डाल सकते, तो सब कुप्पे वगैरह भर के रखे हुए हैं, पूरा तामझाम रेडी है, लेकिन बस दवाई इसलिए नहीं डाल पा रहे हैं क्योंकि जो पानी गिरा था, ये देखो ये पानी पूरा भरा हुआ रखा है, तो जो पानी गिरा उसने थोड़ी सी हमारी दिक्कत बना दी कि हमारा छोटा ट्रैक्टर जो है वो अब नहीं चलेगा। तो अब हम क्या करेंगे कि अब हमारे पंपों को निकालना पड़ेगा, जो टू स्टॉक पंप है उनको बाहर हेड़ेंगे और उनसे दवाई चालू करेंगे। अभी जो है आज की कंडीशन में अगर हम बात करें तो हमारे मूंग बहुत अच्छे लगे हुए हैं, हमारी सभी दवाइयाँ हमारी रिज़ल्ट दे रही है, इल्लियों का कोई अटैक हमारे खेतों में नहीं है, मारू का भी हमारे खेत में नहीं दिख रही है, और उसका सबका श्रेय जाता है इस बारीक को। इस बारीक को इसलिए जाता है क्योंकि ये जो है खेत के अंदर जाता है और जब डेढ़ सौ लीटर स्प्रे करता है पानी एक एकड़ में, तो अच्छी अच्छी इल्लियों के पसीने छूट जाते हैं। अगर हम कॉन्टैक्ट पाइजन ही डालें तो भी ये जो है उसको निपटाने का पूरा शत प्रतिशत मामला जमा देता है। इसके साथ में हम जो है दो चीज़ें ले जाते हैं, एक ये ट्रैक्टर और एक वो फोर व्हील। अभी दाजी जो है उनके पैर टूट गया है, पैर टूट गया मतलब पंचर हो गया टायर, पैर टूट गया है, तो ये पैर अब नया डलवाना पड़ेगा क्योंकि जूते तो हम डलवा नहीं पा रहे हैं। अब ये टांग जो है इसकी नहीं डलवा के देखेंगे, अभी तो इसको सुधराएंगे एक दान की इसी को चलाओ। तो दाजी जो है वो थोड़े नाराज़ हैं, उनको हर बार कुछ ना कुछ अस्थमा तो कभी पी लिया तो कभी डायरिया होते रहता है, लेकिन अभी सुधराएंगे उसको। मॉडिफाई करने का बोला था एक भैया ने कमेंट में, तो इसको मॉडिफाई करवाएंगे तो हमारे बाल सफ़ेद कर देगा वो। अभी हमसे तो उसकी एक आंख डल नहीं रही, मतलब <laughs> वो थोड़ा काना टाइप को हो गया है, ये वाली आंख नहीं डल रही हमको क्योंकि मिलती नहीं है आजकल, इनके सब सामान मिल जाते हैं। और ये हमारा पूरा वेयर हाउस जो है वो कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे सिर्फ एक गेट लगना बाकी है। बाकी ये रूम बहुत हमेशा ठंडा रहता है, एक नंबर, यहाँ लेटने में मज़ा आ जाता है। यहाँ से दिखती है हमारी सोयाबीन, ये जो लगी हुई है, देख सकते हो आप। अब इसके आगे जो है मूंग लगा हुआ है, अलग-अलग वैरायटियाँ लगी हुई है, और ड्रिप जो है वो पानी उतना डिस्चार्ज नहीं कर पा रही, इसलिए थोड़ी सी ये लपटी हुई है क्योंकि टेम्परेचर जो है वो बहुत हाई हो गया है। अभी मैं आपको दो तीन नई वैरायटियाँ भी बताऊंगा। वैसे यहाँ से लुक कितना सही दिख रहा है, स्वराज एच एम टी और कुबोटा। जॉन डियर जो है वो अंदर रखा आराम कर रहा है, तो वो भी बाहर निकलेगा कुछ समय बाद, उसकी ज़रूरत पड़ेगी जब हम आगे लंबे काम करेंगे। अभी फ़िलहाल की स्थिति में तो अभी सब सामानों को थोड़ा सा सफा करके अंदर रखना है, और हमें एक काम करना है, जो हमने ये Seeddrill लाए थे उसको थोड़ा सा सेटअप जमाना है।
तो इसके लिए मैंने मेन वीडियो चालू किया था कि यार इसकी अब जुगाड़ को थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो ये जो रोहित का प्लांटर है, ये तेरह टाइन का है मतलब इसमें तेरह टाइन चल जाएगी और ये एक एक दाना एक्यूरेट मात्रा में फेंकेगा मतलब ऐसा उनका कहना है। अभी अपन डालेंगे जब जाके पता चलेगा, बोले एक दाना, दो दाना, दो से ज़्यादा एक साथ नहीं फेंकेगा। तो आपका सीड रेट भी कम हो जाएगा और रिज़ल्ट भी बहुत अच्छे आएँगे। तो ये अकेला ऊपर ऊपर का मटेरियल ही हमको पिचहत्तर हज़ार रुपये के लगभग में बैठा है, जिसमें ये है और ये टांग है और ये नलियाँ मिली थी। तो अभी हम क्या करेंगे कि इसके अंदर अभी ये सिंगल है और अब हम होने वाले हैं फ्री तो इसमें डबल साफ्ट करेंगे। मतलब एक लाइन तो ये है, एक यहाँ के लिए एक और डंडी इसमें बिल्ड करेंगे। ऐसा करके दो डंडी कर देंगे। तो एक हो जाएगा दाने के लिए, एक हो जाएगी खाद के लिए। तो जो सोयाबीन में साथ में खाद डालते हैं और दिक्कत आती है, वो इसमें आएगी नहीं और अपना खाद भी डल जाएगा और दवाई भी डल जाएगी। तो ये मामला अभी हम सेटअप करेंगे इसका। तो ये अभी करने का प्लान जमा लिया है हमने। अभी हमने बोला था भैया से, एक बिल्डिंग वालों से, क्योंकि मेरी आँख में तो एक बार की बिल्डिंग लग गई थी तो मेरी हालत ख़राब कर दी थी। तो अभी उनसे बोला है तो वो इसको करेंगे। और ये जो है अभी तक तो छैया में रखी हुई थी और इसके ऊपर ये काली पन्नी रखी थी, लेकिन कल की हवा में ये पूरी उड़ के बाहर फेंका गई। तो इसका सिस्टम भी ऐसा है, मैं आपको थोड़ा सा और दिखा देता हूँ। इसके अंदर ये ये गरारियाँ हैं और ये यहाँ पे डलती है, ये वाली, जैसे इसमें ज्वार और उड़दी के लिए अभी डली हुई है। इसमें इसको इसका ऐसे लगाओ और जितना किलो सीड डालना है वो डालो और इसको चलने दो। इधर डलता है खाद। ये हमारे डुअल पर्पस मक्का, मक्के की भी हमें सोइंग करनी है, उसके लिए भी चाहिए थी। तो ये मक्का प्लस हमारी सोयाबीन, उड़द, मूंग, इन सब के लिए काम करेगी। तो अभी इसको मतलब हम तैयार करेंगे। अभी तो थोड़ा समय है हमको तैयार करने में, सेटअप जमाने में, लेकिन इसको चलाएंगे। ये इसका ये टूटा हुआ मिला था हमको वहाँ से। और एक हमारी Seeddrill है, देसी Seeddrill, वो है ये। ऐसी की ऐसी एक और Seeddrill है बड़ी, वो भी घर रखी हुई है। दो Seeddrill है हमारे पास ये वाली। तो ये Seeddrill का काम है डायरेक्ट बोना, एक साथ बोना और झुक्के में पौधे को डालना, मतलब एक साथ दो दो तीन तीन पौधे डाल देती है, तो दिक्कत आ जाती है थोड़ी सी। बाकी अच्छी है, काम बढ़िया करती है, स्पीड से काम निकालती है। अगर इसको चलाएंगे तो इसको स्लो चलाना पड़ेगा धीरे धीरे, क्योंकि ज़्यादा तेज़ चलाने में इसमें दाने स्लिप होंगे। और इसको आप कितनी तेज़ चलाओ इसमें दाने स्लिप का कोई सिस्टम नहीं है, गियर सिस्टम है, सीधा गियर से दाना गिरेगा और जितना आपको दाना फेंकना है दस किलो ज़्यादा फेंकाएगा, सीधी सी बात है। मतलब आप तीस किलो बोगे तो एक साथ झुक्के में गिरेगा, और अगर आप उसको सोचोगे कि यार थोड़ा दूर दूर करे तो वो इसमें हो नहीं सकता। तो ऐसा करके ये जो है दोनों मटेरियल आपको मैंने दिखा दिए हैं। आप बताओ कि आपको कौन सी Seeddrill पसंद आती है, ये वाला मॉडल कि ये वाला मॉडल, मतलब दोनों में से कौन सा ज़्यादा एक्यूरेट है वो भी मेरे को बताना। ये तो इसको प्लांटर बोलते हैं, मतलब प्लांटर बोलते हैं, और इसको बोलते हैं Seeddrill. दोनों में थोड़ा थोड़ा फ़र्क है, बाकी दोनों ही ठीक है मेरे हिसाब से। तो आपको कौन सी अच्छी लगी दोनों में से, ये वाली या वो वाली, और कोई कौन सी उपयोग कर रहा है, मतलब अगर कोई प्लांटर उपयोग कर रहा है तो वो बताओ, और अगर आप Seeddrill उपयोग कर रहे हो तो वो बताओ। दोनों में से कौन सी कौन सी आप उपयोग कर रहे हैं ये भी कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताना। तो <clears throat> अभी हम हमारा दो तीन काम करने वाले हैं। एक तो ये काम हो गया, एक हमारे को इसकी रॉड डालनी है। इसकी रॉड हमारे राम भैया ने फोर व्हील में इसको चलाया था, तो जो इस खेत में जिसमें सोयाबीन बोई है उसमें पूरा डीप डाउन कर दिया और उधर से आ गई थी एक जड़, उस जड़ में इसकी रॉड यहाँ से टूट के अंदर ही रह गई और ये ख़राब हो गया। तो अभी इसको सुधराना है। तो ऐसे करके अभी हमारे पास बहुत सारे काम है, पूरे काम कंप्लीट करेंगे और एक एक से काम चालू कर देते हैं अब, क्योंकि अब समय आ चुका है इन सभी के काम को करने का, इसके फल्ले पजाने का। तो वो सब स्टार्ट करते हैं धीरे से, क्योंकि मूंग जो है अब वो पैंतालीस दिन का हो चुका है, दस पंद्रह दिन बाद आने वाला है। अगर वो जल्दी आ गया तो दिक्कतें हो जाएंगी, क्योंकि खेत बनाने के लिए ये सब चीज़ें हमें अभी चाहिए। और बारिश का इस बार कोई भरोसा नहीं, ऐसा लग रहा है कि जून में ही बोनी करवा देगा सोयाबीन की। तो अभी देखते हैं, ये मामला तो सेट हुआ है। अभी मैं जाऊंगा खेत में और खेत की क्या क्या कंडीशन बन रही है, दवाई कैसे डलेगी वो भी मैं आपको बताऊंगा, और क्या डाल रहे हैं वो भी बताऊंगा। ये है हमारे मूंग, आप देख सकते हो, इसका नाम है अयोध्या एग्रीटेक मान्यवर वन। और कोई इल्ली मिल्ली का प्रकोप नहीं, दिखती ऐसी ईल जैसी है लेकिन ये ईल नहीं है। और अच्छा लगा हुआ है, नीचे भी फूल आ रहे हैं, ऊपर भी फूल है, नीचे भी फलियां बन चुकी है। और इस प्रकार पूरा प्लाट जो है वो लगा हुआ है। अभी हमने क्या करा, जराक में हमारी एक मोटर हमने निकाली,
खींच लिया काय?
ये आप गुच्छा देख सकते हो। ये
हाँ तो मारा बिल्लान तो भाई तो।
आज शाम में हमारी एक मोटर ने हमें धोखा दे दिया, हम उसको निकाल रहे हैं। रुक जा, चलो।